हेलो एवरीवन अभी आपने हाल में ही देखा होगा कि निर्मला सीतारमन ने एक बात कही थी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जहाँ पे वो इकोनॉमी के ऊपर बात कर रही थी। तो उन्होंने कहा कि भारतीय रुपया कमज़ोर नहीं हुआ है, बल्कि यूएस डॉलर मज़बूत हो गया है। तो इसके ऊपर बहुत सारी बातें हुई, बहुत सारी बातें की भी गई प्रेस में और अलग अलग जगहों पे। इसके अलावा भी हम अक्सर देखते रहते हैं कि जब भी डॉलर और इंडियन रुपीस को लेके खबरें आती हैं कि डॉलर मजबूत हो रहा है, डॉलर मजबूत हो रहा है, रुपया गिर रहा है, रुपया कमज़ोर हो रहा है, तो आमतौर पे लोग ये सोचते हैं कि भाई इससे हमारा क्या लेना देना है। यानी ये वो बातें हैं कि उन लोगों के लिए है जो कि विदोशे विदेशों में रहते हैं, या फिर ये वो लोग होते हैं जो कि बहुत सारा सामान बाहर से ख़रीदते हैं, बाहर बेचते हैं। मतलब आमतौर पे लोगों की बात की जाए तो आम जनमानस इस पे ये सोचता है कि इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। लेकिन आज हम इसी पे चर्चा करने वाले हैं कि डॉलर अगर मजबूत होता है इंडियन रुपीस के मुकाबले, भारतीय रुपए के मुकाबले, तो इसका आम जनमानस पे या आम भारतीय पे इस पर क्या, इस पे क्या असर पड़ता है। देखिए, एक बात तो ये समझ लीजिए कि दुनिया में आप सामान जब कहीं से भी खरीदते हैं तो उसका जो पेमेंट होता है, यानी जब उसका आप पेमेंट करते हो, उसका प्राइस पे करते हो, उसका दाम पे करते हो, तो वो भारतीय रुपए में नहीं करते हो। यानी हिंदुस्तान के किसी भी कोने से जब हम सामान खरीदते हैं तो उसका पेमेंट हम इंडियन रुपीज़ में अपनी दस रुपए की नोट, पचास की नोट, सौ की नोट, पाँच सौ की नोट और दो हज़ार की नोट से पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एशिया में भी किसी देश से ख़रीद रहे हो, अफ्रीका में और यूएस में कहीं से भी ख़रीद रहे हो, तो वहाँ पे आप पेमेंट यू इंडियन रुपीज़ में नहीं करते हो। लेकिन ज़्यादातर ये देखा जाता है कि आप वहाँ पे पेमेंट यूएस डॉलर में करते हो। यानी यूएस डॉलर को एक इंटरनेशनल करेंसी मानी गई है और दुनिया भर का हर देश यूएस डॉलर का ख़जाना अपने पास रखता है। तो वहाँ पे भी हम देखते हैं कि कहीं से भी अगर हम सामान ख़रीदते हैं तो वहाँ पे हम पेमेंट जो होता है यूएस डॉलर में करते हैं। अब यहाँ पे जब यूएस डॉलर मजबूत हो रहा है इंडियन रुपीस के मुकाबले, तो उसका एक असर तो ये देखने को मिलता है कि जब हम इंपोर्ट करते हैं, यानी इंटरनेशनल परचेज, यानी बाहर से जब हम सामान खरीदते हैं, तो वो सामान का दाम पे बड़ा असर पड़ता है। जैसे एक महीने पहले मान लीजिए मैंने सामान मंगवाया, तो उस वक्त एक डॉलर जो था अस्सी रुपए के मुकाबले, तो यानी एक डॉलर पाने के लिए मैं अस्सी रुपये लगाता था, एक डॉलर पा जाता था, तो अस्सी रुपए के हिसाब से मैं सामान को खरीद लेता था। लेकिन अब अभी चार दिन पहले वन डॉलर जो है वो 82.19 इंडियन रुपीस के बराबर पहुँच गया है। यानी एक डॉलर को पाने के लिए अब मुझे अस्सी नहीं बल्कि बयासी रुपया लगाना पड़ेगा। तो अब वही सामान जो मैं एक महीने पहले एक सामान को अस्सी रुपया दे के खरीद लेता था, यानी ये अस्सी रुपया देता था, वो एक डॉलर के बराबर होता तो एक सामान पा जाता था। अब उसके लिए मुझे हर एक सामान पे बयासी रुपया लगाना पड़ेगा, यानी हर आ, सामान पे मुझे दो रुपया एक्स्ट्रा लगाना पड़ेगा। अब आपको पता है कि इंपोर्ट जब किया जाता है तो ये कोई एक दो सामानों की बात होती नहीं है। वहाँ पे ज़रा सा आप ये समझ लीजिए कि आधा पचास पैसा या एक रुपया ऊपर नीचे होने की वजह से आ, कई करोड़ का नुकसान हो जाता है हमारे जो इंपोर्टर्स होते हैं, जो बाहर से सामान मंगवाते हैं।
अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो हाल में ही हमने देखा कि जब बहुत तेज़ी से हमारा रुपया लगातार गिरता जा रहा था तो इसका जो सबसे बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है वो हमारा क्रूड ऑयल पे पड़ता है। यानी हम सबसे बड़े लेवल पे जिस सामान को इंपोर्ट करते हैं बाहर से वो कच्चा तेल होता है। अब हर बार अगर हमारा रुपया कमज़ोर होता जाएगा यूएस डॉलर के मुकाबले तो हर बार कच्चा तेल को खरीदने के लिए हर बार हमको ज़्यादा पेमेंट करना पड़ेगा। जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया कि एक महीने पहले मैं बयासी रुपया दे देता था, अस्सी देता था, सॉरी, अब एक महीने बाद मैं हर लीटर पे बयासी रुपया दूँगा तो हर लीटर पे मुझे दो रुपया ज़्यादा पे करना पड़ रहा है। तो यानी जब हम कच्चा तेल खरीद रहे हैं बाहर से, डॉलर मजबूत हो चुका है रुपए के मुकाबले, तो अब कच्चा तेल हमें महँगा पड़ेगा। तो महँगा जब पड़ता है तो भारत सरकार उसको डोमेस्टिक कंजप्शन के लिए उस पर टैक्स वगैरह लगाती है और वो और महँगा हो जाता है। और महँगा जब हो जाएगा और दुनिया हिंदुस्तान भर में सामान को एक जगह से दूसरे जगह पहुँचाने के लिए आपको पता है कि ट्रांसपोर्ट सिस्टम का यूज़ होता है और उस ट्रांसपोर्ट सिस्टम के लिए डीजल और पेट्रोल का कंजप्शन होता है। अब वो पेट्रोल और डीजल अगर महँगा हो गया तो ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट महँगी हो जाएगी, ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट महँगी हो जाएगी तो जो सामान एक महीने पहले सस्ता था वो एक महीने बाद बहुत महँगा हो जाएगा। इसी वजह से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने लास्ट ईयर में आपने देखा होगा कि भारत सरकार से ये बात कही थी कि पेट्रोल और डीजल पे टैक्सेस को कम किया जाए, अदरवाइज जो महँगाई है, जो इन्फ्लेशन है, वो रुकेगी नहीं, वो लगातार बढ़ती रहेगी। इसका दूसरा एंगल ये होता है कि जब अगर डॉलर मजबूत हो रहा है इंडियन रुपीस के मुकाबले तो यहाँ पे एक्सपोर्टर्स को फायदा होता है। जैसे मैंने कहा कि एक महीने पहले मैं एक सामान जब बाहर बेचता था तो उस हर एक सामान पे अस्सी रुपया पाता था, एक्सपोर्ट कर रहा हूं तो पैसा मिलेगा तो अस्सी रुपया पाऊंगा। लेकिन अब अगर डॉलर मेरा मजबूत हो गया है तो अब हर डॉलर पे, हर सामान पे मैं अस्सी नहीं बल्कि बयासी रुपया पाऊंगा, यानी हर सामान पे दो रुपए का मुझे फायदा होगा। तो कहने का मतलब होता है कि यहाँ पे जब डॉलर मजबूत होता है इंडियन रुपीस के मुकाबले तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ नुकसान होता है, बल्कि वो लोग जो कि सामान एक्सपोर्ट करते हैं उसका, उनको उसका फायदा भी मिलता है। लेकिन भारत जैसी अर्थव्यवस्था जो एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जो मेजॉरिटी ऑफ सामान जो होता है, मेजॉरिटी ऑफ कमोडिटी बाहर से मंगवाती है, ऐसे देशों के लिए जब डॉलर महँगा हो जाता है या डॉलर मजबूत हो जाता है रुपए के मुकाबले, तो आप ये समझ लीजिए कि ऐसे देशों के लिए बड़ी समस्याएँ हो जाती हैं। इसमें एक बात और याद रखिएगा कि किसी भी देश की आर्थिक स्थिति अगर मजबूत है तो वहां पे जो उसका फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व होता है, यानी डॉलर का जो खजाना होता है, वो बड़ी मात्रा में होता है। लेकिन अगर हम इंपोर्ट बहुत ज़्यादा करने लगेंगे, सामान बहुत ज़्यादा बाहर से खरीदने लगेंगे, तो वो जो हमारा खजाना है वो खजाना लगातार खाली होता जाएगा और ये बहुत ही डेंजरस साइन होता है, जो कि नाइनटीन नाइन्टी वन में आ, के दौरान भी ये देखने को मिला था कि जब भारत ने अपनी इकॉनमी ओपन की थी, उससे पहले भी कुछ ऐसे ही देखने को मिला था कि वहाँ पे भारत की अर्थव्यवस्था शेक कर गई थी और भारत का ये जो खजाना था पूरा खाली हो गया था। तो डॉलर के मुकाबले रुपया कमज़ोर अगर हो रहा है तो ये कुछ अच्छी साइन नहीं होती है, ये एक बहुत अलार्मिंग साइन होती है। और किसी भी देश को, यानी इंडिया जैसे देश के लिए को लगातार ये कोशिश करना चाहिए कि वो मैन्युफैक्चरिंग अपनी स्ट्रांग करे, अपना प्रोडक्शन स्ट्रांग करे, ताकि लगातार वो एक्सपोर्ट करता रहे, जितना सामान बेचेगा उससे लगातार वो डॉलर पाता जाएगा, लगातार डॉलर पाता जाएगा और ये ख़जाना लगातार खाली नहीं होगा, बल्कि उसके साथ ही साथ वो भरता भी रहेगा। तो ये एक छोटी सी वीडियो थी जिसमें हमने आपको बताया कि भा कि डॉलर जो है अगर इंक्रीज हो रहा है या डॉलर मजबूत हो रहा है रुपए के मुकाबले, तो इसका आम जनमानस या आम सिटीजन्स पे इसका क्या इंपैक्ट पड़ता है। So that was all about from this small video of economics on the move. Thank you everyone.